अरविंद जी, ये बताइए कि आज के दिन के उपायों की बात कर लेते हैं। तमाम दुखों का और परेशानियों का निवारण भी आज किया जा सकता है, तो क्या कुछ किया जा सकता है आज के दिन?
देखिए, ऐसा है कि एकादशी जो व्रत है इसको व्रतराज कहा गया है। भगवान श्री कृष्ण ने जब विष्णु को अपना विराट, भगवान श्री कृष्ण ने जब अर्जुन को अपना विराट रूप दिखाया तो अर्जुन से उस टाइम पे कहा कि हे अर्जुन, देखो मुझे, मैं नदियों में गंगा हूँ, तारों में चंद्रमा हूँ। जैसे नदियों में श्रेष्ठ माँ गंगा है, ताराओं में चंद्रमा श्रेष्ठ होता है, देवताओं में वासुदेव श्रेष्ठ हैं, वृक्षों में मैं पीपल हूँ, दिनों में बृहस्पतिवार दिन हूँ। उसी तरह जितने भी व्रत होते हैं उनमें मैं एकादशी व्रत हूँ। एकादशी व्रत में क्यों नहीं अन्न खाते हैं और इसका क्या एक जो है ऐसा विधान है कि आप व्रत निराहार रखते हैं या दूसरे शब्द में कहें कि फलाहार रखते हैं, तो ऐसा क्यों है? देखिए, जब कलयुग ने जो है भगवान ने सबको स्थान दिया तो कलयुग हाथ जोड़ के खड़ा हो गया कि प्रभु आपने सबको तो स्थान दिया, लेकिन मैं कहाँ पे रहूं? तो भगवान ने कहा कि आप एकादशी के दिन जो व्यक्ति अन्न खाए तो आप उसके शरीर में वास करना। इसलिए एकादशी को अन्न लोग नहीं खाते हैं और खास करके चावल का त्याज्य है। ये थोड़ा सा प्रयास करें लोग कि यदि ये कोई भी व्रत नहीं रह सकते हैं तो एकादशी का व्रत रहें तो उनके जीवन का उद्धार निश्चित रूप से होगा। उसके साथ साथ आंवला एकादशी जो आपकी है, इस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा होती है और बाकायदे विधान से पूजा होती है। जैसे पूजा भगवान आप जो है विष्णु की करते हैं, उसी प्रकार से आंवले वृक्ष की पूजा करें। क्यों कि आंवले वृक्ष की जो उत्पत्ति है वो भगवान के मुखारबिंदों से। तो भगवान ने कहा है कि आज के दिन यदि कोई आंवले की पूजा करता है और साथ में भगवान विष्णु का पूजन करता है तो कहते हैं स्वस्ति द स्वस्ति कृ स्वस्ति स्वस्ति भुक स्वस्ति दक्षिणः। चारों दिशाओं में, कहने का तात्पर्य कि चारों दिशाओं का मतलब कि पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चारों तरफ से उसके जीवन में स्वस्ति यानी मंगलमयी वातावरण का जो है आगमन होगा और मांगलिक पोजीशन उसको चारों तरफ से प्राप्त होंगे। और चतुर्मूर्तिश्चतुर्बाहुश्चतुर्व्यूहश्चतुर्गतिः चतुरात्मा चतुर्भावश्चतुर्वेद विधेयकपात, और चारों पुरुषार्थ प्राप्त होंगे, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। और कहते हैं रोगार्थ रोगार्तो मुच्यते रोगात, बंधो मुच्येत बंधनात्, और पुत्रार्थी प्राप्ते पुत्रा, लाभार्थी प्राप्ते धनम। जिस कामना से एकादशी का व्रत व्यक्ति रहता है, यदि संतान नहीं हो रही है तो संतान की प्राप्ति होती है, धन नहीं है तो धन की प्राप्ति होती है। रोगार्तो मुच्यते रोगात, यदि किसी गहरी बीमारी से ग्रसित है तो उसका जो है रोग जड़ से नष्ट होता है। और सबसे ऊंची बात तो ये होती है कि उसको जन्म मृत्यु जरा व्याधि भयम नैवोपजायते, अंतिम में उसको मोक्ष की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। क्यों? क्योंकि एकादशी व्रत इतना ऊंचा व्रत है कि व्यक्ति कहते हैं ना कि एकादशी का यदि व्रत रहे तो उसके जीवन में निश्चित रूप से कुछ ना कुछ स्थितियां ऐसी बनती जाती हैं ऑटोमेटिक कि अंतिम गति उसकी बहुत अच्छी होती है। इसीलिए व्रतों में एकादशी व्रत को विशिष्ट कहा गया है। तो आप एकादशी का व्रत नहीं रह पा रहे हैं तो भगवान के नाम का जो है जाप कर लें। यथासंभव जो आपके पास हो आप धन का सहयोग कर दें, यानी किसी जरूरतमंद व्यक्तियों को दान करें। लेकिन एक चीज का विशेष ध्यान रखेंगे कि एकादशी के दिन किसी भी मंदिर में जाकर के पूज्य ब्राह्मण, पूज्य पुजारी, श्रेष्ठ किसी अपने जनों में जो वृद्ध जन हैं, जो माता पिता हैं, उनका आशीष जरूर प्राप्त करें। देखिए आशीष क्यों बार बार जो है कहा जाता है प्राप्त करें, क्योंकि क्योंकि कहते हैं कि अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धोपि सेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशो बलम। आशीर्वाद जब आपको मिल जाता है तो ये चार चीजें अपने आप प्राप्त हो जाती हैं। क्या? आयु, विद्या, यश और बल। क्यों? कि ये आशीर्वाद से ही आपको जो है प्राप्त हो सकते हैं। और आशीर्वाद जरूरी नहीं कि आप कहीं जाकर के मंदिर में ही जाएं तभी, अपने घर के बुजुर्गों को और सबसे बड़े जो देवता हैं, पूजनीय हैं, आपके माता पिता, इनका आशीष प्राप्त करें। निश्चित रूप से आपके जीवन में हर प्रकार की जो संकट हैं, जो कष्ट हैं, वो दूर हो जाएंगे। लेकिन आप पूरी श्रद्धा के साथ ऐसा करके देखें तब। ये अमलिका एकादशी आपको बारंबार प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि ये पड़ती ही है फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की एकादशी और नक्षत्र आपका पुष्य है। बड़ा अच्छा संयोग है। आज के दिन ही भगवान शिव ने मां पार्वती गौरा के संग होली खेली थी, इसलिए इस एकादशी को रंगभरी एकादशी भी कहते हैं, क्योंकि गौना होकर के एक प्रकार से उनको ले करवा के दक्षराज हिमालय के यहाँ से सकाशी ले गए थे। तो इसलिए एकादशी का ये अपने आप में बड़ा विशिष्ट महत्व है।